फैसला लिया गया है सरकार की ओर से कि जिन स्कूल्स में एनरोलमेंट कम है या दो चार छात्र ही पढ़ते हैं, उन्हें मर्ज कर दिया जाएगा या फिर बंद किया जाएगा। तो ये निर्णय गलत है, इस निर्णय को वापस लिया जाए, सोच विचार इस पर होना चाहिए, ये कला अध्यापकों का कहना है। इनकी ओर से तर्क ये दिया जा रहा है कि छात्र इसलिए कम है क्योंकि शिक्षक नहीं है पढ़ाने वाले। बहुत बार ऐसा हुआ है कि अभिभावकों की ओर से धरना प्रदर्शन किया गया और अभिभावकों ने ज्ञापन सौंपकर भी ये मांग उठाई कि जल्द से जल्द वहाँ पर स्टाफ भर्ती किया जाए, लेकिन जब शिक्षकों की कमी उन्होंने लंबे समय तक देख ली तो उसके बाद अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल्स में अब दाखिला करवा रहे हैं ये अभिभावक। अभी भी समय है, कम एनरोलमेंट वाले स्कूल इसलिए हैं क्योंकि वहाँ पर शिक्षकों की कमी है। जब पढ़ाने वाले शिक्षक आ जाएंगे तो अपने आप ये छात्रों की संख्या भी बढ़ जाएगी। ये बड़ी बात कही गई है कला अध्यापकों की ओर से। अभी स्कूलों में तकरीबन सत्रह हज़ार के करीब पद खाली चल रहे हैं, ये ब्यौरा भी इन्हीं की ओर से दिया गया है और सोलह सौ पोस्टें कला अध्यापकों की खाली है। जल्द से जल्द इन्हें भरने पर विचार होना चाहिए। स्टाफ की कमी है, इस वजह से स्कूल खाली हैं। जब स्टाफ आ जाएगा तो स्कूल भी भर जाएंगे। ये गलत निर्णय है। कहाँ तो शिक्षकों से वायदा किया गया था और बेरोजगारों से वादा हुआ था कि जल्द से जल्द भर्तियां होंगी, लेकिन यहाँ तो अब स्कूल बंद करने पर यह सरकार आ गई है और नाराजगी इन्होंने व्यक्त की है। देखिए, सुजानपुर में एक नया ही वाक्य सामने आया है। यहाँ भाजपा ने कांग्रेस पार्टी में सेंधमारी कर अपने कब्जे में नगर परिषद ले लिया है। दरअसल अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के यहाँ चुनाव होने थे। उपमंडल अधिकारी डॉक्टर रोहित शर्मा एवं नगर परिषद के कार्यकारी अध्यक्ष संजय कुमार की अध्यक्षता में मतदान करवाया गया। इसमें नगर परिषद के आठ पार्षदों व स्थानीय विधायक कैप्टन कैप्टन रंजीत सिंह राणा ने मतदान में हिस्सा लिया। भाजपा ने अध्यक्ष पद के लिए वार्ड नंबर दो की पार्षद शकुंतला देवी को अपना अध्यक्ष पद के लिए उम्मीदवार बनाया था, लेकिन भाजपा समर्थकों की संख्या तीन ही रह गई थी। और जैसे ही यहां स्थानीय विधायक कैप्टन रंजीत सिंह अपने पांच कांग्रेस समर्थित पार्षदों सहित पहुंचे तो कांग्रेस को लगा कि अब तो वो जीत हासिल करके ही रहेंगे, उनके पक्ष में ही फैसला आएगा, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। सेंधमारी एक तरह से यहाँ पर हो गई और भाजपा के कब्जे में ही ये दोनों सीटें आ गई हैं, अध्यक्ष की भी और उपाध्यक्ष की भी। काफ़ी ज़्यादा हैरत अंगेज देखिए ये पूरी तरह से मामला है। बिलासपुर में नए एसपी की नियुक्ति हुई है और ये मुख्य सचिव प्रबोध सक्सेना की ओर से आदेश जारी कर दिए गए हैं। 2016 बैच के आईपीएस अधिकारी संदीप कुमार धवल को बिलासपुर का नया एसपी नियुक्त किया गया है। फिलहाल अभी बाकी जिलों में भी क्योंकि बदलाव होगा और इसके संकेत पहले ही मुख्यमंत्री सुक्खू की ओर से दे दिए गए हैं। अब देखिए, अभी तक अफसरों के तबादले नहीं हो पाए थे, कई तरह के सवाल इस पर उठाए जा रहे थे आईपीएस ऑफिसर्स के भी, क्योंकि तबादले नहीं हुए थे और लगातार कांग्रेस नेताओं की ओर से भी अब दबाव बनाया जा रहा है मुख्यमंत्री पर कि अब तो ये तबादले होने ही चाहिए, काफ़ी ज़्यादा समय हो गया है सरकार को बने हुए भी।
देखिए, राजस्व मंत्री जगत सिंह नेगी ने साफ शब्दों में ये कह दिया है कि अगर पटवारी कानूनगो अपनी जिद पर ही अड़े रहेंगे तो सरकार भी पीछे नहीं हटने वाली है। पटवारी जानते हैं, कानूनगो जानते हैं कि किस वजह से उन्हें टर्मिनेट किया जा सकता है, तो ये कारण सरकार को ना दे। खुले शब्दों में चेतावनी राजस्व मंत्री जगत सिंह नेगी ने दी है पटवारी कानूनगो संघ को। ये दरअसल हाल ही में एक डिसीजन लिया गया था कि पटवारी और कानूनगो को स्टेट कैडर में डाला जाएगा। इसी फैसले का ये विरोध कर रहे हैं और विरोध के चलते ही आज सचिवालय पहुंचे थे मंत्री से मुलाकात करने के लिए। वार्ता काफ़ी लंबे समय तक हुई, लेकिन एक तरह से बेनतीजा रही है। सरकार अपनी बात पर अड़ी हुई है। राजस्व मंत्री की ओर से तर्क ये दिया गया है कि इन्हें जिला कैडर से स्टेट कैडर में इसलिए किया जा रहा है क्योंकि बहुत सालों से कुछ एक पटवारी अपने जिलों से दूर हैं, तो उन्हें भी अब अपनी डिस्ट्रिक्ट में जाने का मौका मिलेगा। ये जनहित से जुड़ा निर्णय है। काफ़ी समय से कुछ एक पटवारियों की कानूनगो की शिकायत भी आ रही थी, तो इसका निपटारा भी हो पाएगा और आने वाले समय में डिवीजन स्तर का फैसला भी पटवारी कानूनगो के लिए हो सकता है। इसके भी संकेत आज राजस्व मंत्री की ओर से दे दिए गए हैं। <clears throat> लेकिन इनका कहना है कि किसी भी हड़ताल को बर्दाश्त ज़्यादा लंबे समय तक नहीं किया जाएगा और टर्मिनेट भी फिर यहाँ पटवारी कानूनगो को किया जा सकता है। ये अगर अपनी ज़िद पर अड़े रहेंगे तो सरकार भी पीछे नहीं हटने वाली है। बाकी की डिमांड्स इनकी पूरी की जाएंगी, आश्वासन दे दिया गया है। लेकिन फिलहाल बैठक इसी मेन मुद्दे पर बुलाई गई थी कि स्टेट कैडर वाला फैसला वापस लिया जाए, ऐसा कोई निर्णय हुआ नहीं है। एक और बात जो कि यहाँ जगत सिंह नेगी की ओर से कही गई है वो ये है कि फ़िलहाल ये लोगों की ओर से जो शिकायतें आई थी उसे देखते हुए ये निर्णय हुआ है। तो अभी पटवारी कानून को तरह तरह के तर्क ज़रूर दे रहे हैं, लेकिन सरकार फैसला वही ले रही है जो कि यहाँ जनहित से जुड़ा है। अब देखिए पटवारी कानूनगो की ओर से इस पूरे मामले में क्या कहा गया है। उनका कहना है वो डरने वाले नहीं हैं, उन्हें टर्मिनेशन ऑर्डर्स दिखाकर धमकाने की कोशिश हो रही है, डराने की कोशिश हो रही है, ये पीछे नहीं हटेंगे। अभी ऑनलाइन मोड पर ही इन्होंने अपना काम बंद किया था, लेकिन अब ऑफलाइन मोड पर भी अपना काम बंद कर देंगे, जिस वजह से पंचायतों के काम बहुत बुरी तरह से प्रभावित होंगे। और ये भी जगत नेगी ने कहा है कि जो असुविधा अभी आम लोगों को हो रही है उसे चैलेंज के तौर पर लिया जाएगा और जल्दी ही उसका रास्ता निकाला जाएगा। लेकिन अभी ही अगर मुसीबतें इतनी ज़्यादा बढ़ गई है, सिर्फ ऑनलाइन कामकाज इन्होंने बंद किया था, अब अगर ऑफलाइन मोड पर भी काम नहीं करेंगे, कार्यालयों में नहीं जाएंगे, चाबियां सौंप देंगे सरकार को, तो आखिरकार आगे की कार्यप्रणाली फिर किस तरह से चलेगी, ये बड़ा सवाल है। और पटवारी कानूनगो ने आज ये ऐलान कर दिया है कि नई रणनीति अब ये तैयार करने वाले हैं। हमेशा इनके विरुद्ध ही यहाँ पर फैसले लिए गए हैं, इनके हित में कोई भी फैसला अभी तक साबित नहीं हुआ है। जो इंफ्रास्ट्रक्चर ये इस्तेमाल करते हैं या मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करते हैं वो भी इन्हें अपने करने पड़ते हैं, उसके लिए भी कोई सुविधा इन्हें सरकार की ओर से नहीं दी जाती है। और इनका माइंडसेट पहले से ही इस तरह का बना था कि इन्हें जिला कैडर में ही काम करना है, तभी इन्होंने इस नौकरी को चुना था। लेकिन अब इनके साथ धोखा किया जा रहा है, जिला कैडर से सीधा स्टेट कैडर में भेजा जा रहा है। ये अपने जिलों को छोड़ने के लिए हरगिज़ तैयार नहीं है, ये भी इन्होंने बात स्पष्ट तौर पर रखनी चाहिए। और इसलिए नहीं है क्योंकि वित्तीय नुकसान भी इन्हें होगा, साथ ही साथ इनका माइंडसेट भी अभी ऐसा नहीं बना है, इनके परिवार को भी परेशानी आएगी। तो सरकार ने अचानक से जो फैसला लिया है वो इनके लिए खरा साबित नहीं होने वाला है, इसलिए अब सरकार को ही अपना निर्णय वापस लेना होगा, ये ऐसा कहते नजर आ रहे हैं। और सरकार का कहना है कि पटवारी कानून को जितनी जल्दी इस फैसले को एक्सेप्ट करेंगे उनके लिए भी अच्छा रहेगा, क्योंकि अगर ये फैसला नहीं अपनाते हैं, इस पर सहमति नहीं जताते हैं, तो फिर टर्मिनेशन ऑर्डर्स पहले ही तैयार हैं। ये भी यहाँ देखिए मंत्री जगत सिंह नेगी की ओर से आज तर्क दिया गया है। देखिए, TET फ़ीस बढ़ोतरी पर बवाल हो गया है। TET परीक्षा की फीस में बढ़ोतरी कर दी गई है धर्मशाला शिक्षा बोर्ड की ओर से, और इसमें जेबीटी बीएड प्रशिक्षु और एक इनका संगठन है जेबीटी डीएलएड प्रशिक्षित बेरोजगार संघ, इनका कहना है कि सरकार नौकरियां तो दे नहीं रही है और दूसरी ओर यहां परीक्षा फॉर्म की फीस लगातार ज़रूर बढ़ाई जा रही है। जो आवेदन पहले ये 500 से 800 की फ़ीस में करते थे, अब 1000 से 1600 रुपये भी इन्हें देने पड़ रहे हैं। इससे ज़्यादा दुर्भाग्यपूर्ण और कुछ नहीं हो सकता है। एक और ये बेरोज़गार हैं, दूसरी ओर बार बार इन्हें इस तरह की आर्थिक परेशानी झेलनी पड़ रही है। सरकार तुरंत प्रभाव से इस निर्णय को वापस ले, अगर नहीं होता है ऐसा कुछ या फैसला वापस नहीं लिया जाता है तो ये फिर आंदोलन करने के लिए मजबूर होने वाले हैं। इनका मानना है कि जेबीटी कमीशन की भर्ती पाँच सालों से नहीं हो पाई है, लास्ट टाइम 2019 में हुई थी, उसके बाद से लेकर ये इंतज़ार में है और पिछले नौ महीने से बैच वाइज भर्ती भी लटकी हुई है। पंद्रह पंद्रह सालों से अपनी इस नौकरी का इंतज़ार बैच वाइज भर्ती के लिए कुछ एक लोग कर रहे हैं। तो ना कमीशन आधार पर भर्तियां हो रही हैं, ना बैच वाइज आधार पर भर्तियां हो रही हैं, और ऐसे में TET की परीक्षा का फॉर्म भी महंगा कर दिया गया है, लगातार फीस बढ़ाई जा रही है। पहले आवेदन मांगे जाते हैं, भारी भरकम फीस ली जाती है, उसके बाद फिर भर्तियां होती नहीं, सुक्खू सरकार इन्हें बीच में लटका देती है। ये बात जेबीटी डीएलएड प्रशिक्षित संघ की ओर से कही जा रही है, प्रशिक्षित बेरोजगार संघ की ओर से ये स्टेटमेंट दी गई है आज। देखिए, मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू जैसे ही दिल्ली से लौटे हैं तो बिल्कुल एक्शन मोड में आज नजर आए हैं। बैक टू बैक इनकी ओर से मीटिंग्स ली गई हैं और सबसे ज़्यादा निर्णय यहाँ फॉरेस्ट को लेकर हुए हैं। दरअसल वन विकास निगम निदेशक मंडल की बैठक भी क्योंकि ली गई, मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने इसकी अध्यक्षता की है। सबसे बड़ी बात दैनिक भोगियों के लिए निकलकर सामने आई है। अब चार सौ रुपये दिहाड़ी वन विकास निगम में दैनिक भोगियों की की जा रही है। साथ ही साथ जो कर्मचारी हैं उन्हें चार प्रतिशत महंगाई भत्ते की एक और किश्त जारी की जाएगी, जिसका इंतज़ार कर्मचारियों में काफ़ी लंबे समय से बना हुआ था। ये डीए की एक और किश्त जारी की जा रही है चार फीसदी महंगाई भत्ते की। और कुछ और भी निर्णय लिए गए हैं जिसमें 80 फीसदी कर्मचारियों को नियमित भी किया जाएगा। दरअसल कॉन्ट्रैक्ट बेस पर जो अपनी सेवाएं दे रहे थे अब उन्हें नियमित करने की बात भी यहाँ हुई है।
और वन विकास निगम पहली बार एफसीए मंजूरी के उपरांत ब्यास नदी से खनन गतिविधियां शुरू करेगा, ये भी मुख्यमंत्री की ओर से आज बड़ी जानकारी दी गई है। पिछली बार मानसून का प्रकोप काफ़ी ज़्यादा रहा था, इस बीच कुछ एक लकड़ी बह भी गई थी और 680 पेड़ क्षतिग्रस्त भी हुए थे। इन्हीं पेड़ों की लकड़ी बेचकर ढाई करोड़ रुपए का लाभ भी हुआ है, ये भी मुख्यमंत्री की ओर से ही आज जानकारी दी गई है। उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री दिल्ली में हैं, पहले मुख्यमंत्री गए थे, अब डेप्यूटी सीएम गए हैं, जिसके बाद मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर चर्चाएं तेज हो गई हैं। एक पद क्योंकि मंत्रिमंडल में खाली चल रहा है, छः से आठ के करीब पद निगम बोर्ड में भी खाली चल रहे हैं, जिन्हें जल्दी भरा जा सकता है। फिलहाल मायने अभी इन मीटिंग्स के कुछ इसी तरह के निकाले जा रहे हैं। हालांकि डेप्यूटी सीएम मुकेश अग्निहोत्री ने केंद्रीय जल शक्ति मंत्री से भी मुलाकात की है और जल जीवन मिशन को लेकर जल्दी अदायगी की जाए हिमाचल को, ये भी अपील की है। हालांकि इस मिशन का काम हिमाचल में पूरा हो चुका है, लेकिन उसके बावजूद भी अभी तक अदायगी नहीं हो पाई है, तो ये मांग वहां केंद्रीय मंत्री के समक्ष रखी गई है डेप्यूटी सीएम की ओर से। देखिए, हिमाचल की सभी पंचायत में परिवार रजिस्टर की प्रक्रिया पूरी तरह से ऑनलाइन होगी। ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री अनिरुद्ध सिंह ने मशोबरा स्थित लोक प्रशासन संस्थान में ग्रामीण विकास विभाग की दो दिवसीय राज्य स्तरीय कार्यशाला का शुभारंभ किया। अनिरुद्ध सिंह ने कार्यशाला के दौरान ऑनलाइन परिवार register module, online proceeding register mobile application, learning management system का भी शुभारंभ किया है। तो एक ये छोटी सी राहत भरी खबर पंचायत के लोगों के लिए। अब आना चाहेंगे अहम खबर पर, क्योंकि जेपीएफ GPF रूल्स जो हैं यहाँ पर बदल दिए गए हैं। ये ऑल इंडिया सर्विस के अधिकारियों के लिए GPF रूल्स बदले गए हैं, यानी कि जनरल प्रोविडेंट फंड रूल्स में बदलाव किया गया है और इसकी मंजूरी कैबिनेट से भी ले ली गई है और जो महालेखाकार हैं उन्हें भी ये संशोधन भेज दिया गया है। यानी कि अब अगर देखिए ऑल इंडिया सर्विस वाले अधिकारियों का सालाना जीपीएफ कंट्रीब्यूशन पाँच लाख रुपए से ज़्यादा होगा तो इससे होने वाली इनकम पर टैक्स लगेगा, ये टैक्स इन्हें खुद भरना होगा। इससे पहले राज्य के सरकारी कर्मचारियों के लिए भी यही व्यवस्था थी, लेकिन ऑल इंडिया सर्विस में एक समान रूल न होने के कारण महालेखाकार कार्यालय से बार बार राज्य सरकार से यह बात उठाई जा रही थी, जिस पर अब ये निर्णय ले लिया गया है। ये अहम खबर कहना चाहेंगे, सरकारी कर्मचारी भी इस पर himachal pradesh में कई दफ़ा सवाल उठाते थे कि आखिरकार ये इनकम टैक्स का भुगतान इन्हें ही क्यों करना पड़ता है। ऑल इंडिया सर्विस वाले अधिकारी हैं उनके लिए भी इस तरह का प्रावधान होना चाहिए। तो निर्णय हो चुका है, कैबिनेट से भी मंजूरी ले ली गई है और महालेखाकार को भी ये रूल्स अब आगे भेज दिए गए हैं। जनरल प्रोविडेंट फंड रूल से जुड़ी ये जानकारी हमने आपको दी है। क्या आप जानते हैं संसद में बड़ा हंगामा हुआ है और हिमकेयर की गूंज भी वहां तक पहुंची है।
और ये भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष सुरेश कश्यप की ओर से बात कही गई है, क्योंकि मौजूदा समय में ये सांसद भी हैं और वहाँ इनकी ओर से ये बात कही गई कि जो हिमाचल में कांग्रेस की सरकार है, ये भी इंडी गठबंधन का हिस्सा है और इंडी गठबंधन का काम है कि विकास को रोक देना। हिमाचल में भी 18 महीने से विकास को रोका हुआ है, कोई भी विकासात्मक कार्य नहीं हो रहे हैं और तो और जो जन कल्याणकारी योजनाएँ हैं उन्हें भी पूरी तरह से बंद करने की कोशिश हो रही है। उदाहरण उन्होंने हिमकेयर योजना का दे दिया है कि निजी अस्पतालों में इसे बंद किया जा रहा है और हालात कुछ ऐसे हैं कि 370 करोड़ की अदायगी अभी रह रही है कंपनियों को करने के लिए, जो कंपनियाँ इसके लिए अधिकृत थी। हालाँकि इस बात पर काफ़ी सारे रिएक्शन यहाँ भी सामने आए हैं, कांग्रेस नेताओं की ओर से इस पर रिएक्शन ज़रूर दिए जा रहे हैं। हिमाचल सरकार ने तीन सब डिवीजन में नई व्हीकल सीरीज दी है। परिवहन विभाग ने एसटीएम घुमारवीं, एसटीएम झंडूता और एसटीएम शिमला ग्रामीण को ये सीरीज दी है। इन सभी सीरीज में 0001 और 999 तक के नंबर होंगे। फिलहाल ये आप देख सकते हैं परिवहन विभाग के वेबसाइट पर भी डिटेल से जानकारी वहां पर दी गई है। अब आना चाहेंगे बड़े मुद्दों पर, क्योंकि हर वर्ग को ये लग रहा है कि शिक्षा विभाग में जल्द से जल्द समस्याओं का निपटारा होगा, लेकिन संभव कैसे है जब अभी यहाँ ना तो शिक्षा मंत्री हैं, ना ही उच्च शिक्षा विभाग के निदेशक हैं, ना ही प्रारंभिक शिक्षा विभाग के निदेशक हैं। ये तीनों ही दरअसल असम गए हुए हैं। वहाँ पर किस तरह से शिक्षा प्रणाली को अंजाम दिया जा रहा है, कैसे यहाँ की शिक्षा में सुधार किया जाए, वहाँ से सीख लेने की आवश्यकता है। इसी बात को मद्देनजर रखते हुए ये असम पहुंचे हुए हैं। ये तकरीबन शिक्षा मंत्री सहित 12 लोगों की लोगों की टीम वहां पर गई हुई है। तो अभी जो TGT मॉडिफिकेशन का कार्य चल रहा है वो तब तक संभव नहीं हो पाएगा जब तक शिक्षा मंत्री और ये डायरेक्टर्स वापस नहीं आते हैं विभाग के। दूसरी बड़ी बात, NTT भर्ती का भी तब तक कुछ नहीं होने वाला है, स्कूलों का युक्तिकरण भी नहीं हो पाएगा और जेबीटी बैच वाइज भर्ती भी तब तक पूरी नहीं हो पाएगी जब तक शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर वापस नहीं आते हैं। ये वापस आएंगे उसके बाद ही फाइल्स पर अंतिम मंजूरी मिलेगी। जैसे अगर हम जेबीटी बैच वाइज भर्ती की बात करें तो ये कहा जा रहा था कि पहले स्कूलों का युक्तिकरण होगा और टीचर्स की भी रैशनलाइजेशन होगी, उसके बाद जाकर फाइनल लिस्ट तैयार होगी, लेकिन पूरा काम तभी हो पाएगा जब शिक्षा मंत्री वापस लौटेंगे। और NTT भर्ती में भी तभी कोई नई अपडेट सामने आ सकती है। इसी तरह से सौ मामले हैं TGT मॉडिफिकेशन के, ये भी अब बीच में ही रुक गया है मामला। कहाँ तो देखिए नियुक्तियों को लेकर लिस्ट जारी हो गई थी, लेकिन फिर कुछ एक शिकायतें इसमें आई हैं। एक एक TGT को दो स्टेशन भी अलॉट कर दिए गए थे। अब इस मॉडिफिकेशन के लिए भी और ज़्यादा इंतज़ार करना होगा। दरअसल कौन सी बेस्ट प्रैक्टिस अपनाई जा रही है असम में, इसे लेकर असम के शिक्षा मंत्री से himachal pradesh के शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर मिलने वाले हैं।